हैं प्रेज्द्स मेरे बिर्डब्र इस उचनल का लिए यूद्स कर झाईए और आपट इस को बहुत कम क्किने स्पार José मेरा नाम है प्यूज शर्मा और आप देख रहे हैं इलेक्राउन स्टोरी मूव करते हैं पहले फीचर की तरह बहुत बार ऐसा होता है कि आप ग्रूप में बैठे हैं और कहीं अपने फ्रेंड्स के साथ बैठे हैं और आपको एक मेसेज आता है अपने मुवाईल को स्क्रीन के साथ प्रेंड़ की प्रेंड़ के साथ अपने कान में लगा देना है तो एक्चल में क्या होगा कि जो sound है वो speaker से ना आके आपके earpiece से आएगा तो आपको ख़़ी जाने की ज़रुक नहीं है और private होगा सिरफ आप ही सुन सकते हैं तो ये था पहला teacher तो चलिए friends चलते हैं दूसरी trick के तरफ तो इस trick में आपको पता लगाना है कि आपके message दूसरी party के तरफ पहुचा आए कि नहीं और उसने आपका message पढ़ाया कि नहीं आपके पास कॉनसा वे एक ही वे है कि उसमें blue tick आता है voice message अब जाएगा और वो उसको पढ़ेगा तो blue tick आ जाएगा उसके notification off करने से उस voice message को कोई effect नहीं होगा और आप पता लगा सकते हैं कि actual में उसने आपका message पढ़ाया भी नहीं तो ये था friends मेरा दूसरा trick तो friends चलते हैं मेरे थर्ड trick की तरह ये है WhatsApp बहुत बार ऐसा होता है कि आपको time नहीं होता है mobile दिखने का और आप चाहते हैं कि सब कुछ आप आप लाप्टॉप में काम कर रहे होते हैं चाहते हैं सब कुछ डेक्स्टॉप लाप्टॉप में हो और प्लस डेक्स्टॉप में डेक्स्टॉप में WhatsApp इस्तमाल करें WhatsApp में अपको क्या करना होता है अपने mobile में जाके आपको WhatsApp के तीन दॉट वाले section लो क्लिक करना है वह WhatsApp को open करना है तो यह QR स्कैन करने को option आएगा आपको QR करने को option से इसको on रखना है फिर आपको इंटरनेट में जाना है अपने desktop और laptop में वहाँ पर सेलेक्ट करना है WhatsApp वेब और WhatsApp वेब में जाने के बाद आपको QR आ रहा है उस QR को अपने mobile से स्कैन कर देना है तो जैसी है आप स्कैन करेंगे आपने mobile से तो वह जो इंटरफेस वहाँ चल रहा है वही session आपके जो mobile में है same session हो जाएगे और actual में आप यूज कर आपको यह मेरे ट्रिक्स पसंद आया होंगे चलिए फिल मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ नए ट्रिक्स के साथ तक तक के लिए stay connected stay safe and stay happy